आज हम इस वीडियो में जानेंगे हॉस्पिटल के अंदर यूज़ होने वाले Medicaltools के बारे में। हमारे पास जो पहला टूल है वो है स्टेथोस्कोप। इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं हार्ट की साउंड सुनने के लिए, लंग्स की साउंड सुनने के लिए, इंटेस्टाइन की साउंड सुनने के लिए और ब्लड फ्लो की साउंड सुनने के लिए जो आर्टरीज और वेंस में है। हमारे पास जो दूसरा टूल है वो है पल्स ऑक्सीमीटर। ये पल्स ऑक्सीमीटर एक तरह का डिवाइस है जो यूजली प्लेस्ड होता है हमारे फिंगर की टिप के ऊपर। ये पल्स ऑक्सीमीटर यूज़ करता है एक लाइट बीम को जो एस्टिमेट करने में मदद करता है ऑक्सीजन के सैचुरेशन को ब्लड के अंदर और पल्स रेट को, जिसकी वजह से हम जान पाते हैं हमारा पल्स रेट और ऑक्सीजन सैचुरेशन को। हमारे पास जो तीसरा टूल है वो है थर्मोमीटर। ये जो थर्मोमीटर होता है ये एक तरह का इंस्ट्रूमेंट होता है जो मदद करता है मेज़र करने के लिए टेम्परेचर को, और ये थर्मोमीटर मेज़र कर सकता है टेम्परेचर किसी सॉलिड जैसे फूड का, किसी लिक्विड जैसे वाटर का, किसी गैस जैसे एयर का। हमारे पास जो नेक्स्ट टूल है वो है स्फिग्मोमैनोमीटर, जिसे बीपी मशीन भी कहा जाता है। स्फिग्मोमैनोमीटर एक इंस्ट्रूमेंट है जो इस्तेमाल किया जाता है डॉक्टर्स के द्वारा ब्लड प्रेशर को नापने के लिए। ये जो स्फिग्मोमैनोमीटर होता है इसको ब्लड प्रेशर कफ भी कहा जाता है। जो कफ रहता है इसको लपेटा जाता है हमारे अपर आर्म के ऊपर, जो हमारे आर्टरी के ब्लड के फ्लो को रोक देता है। उसके बाद मशीन बताता है हमारे बॉडी के ब्लड प्रेशर को। हमारे पास जो नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट है वो है वेइंग मशीन। वेइंग मशीन एक तरह का इंस्ट्रूमेंट होता है जो इस्तेमाल किया जाता है जानने के लिए वेट को, किसी ऑब्जेक्ट के मास को। ये एक तरह का बहुत ज़रूरी टूल होता है जो इस्तेमाल होता है लेबोरेटरीज़ में, कमर्शियल किचन्स में और फार्मेसीज़ में Commonly. हमारे पास जो नेक्स्ट टूल है वो है first aid kit. First aid kit एक तरह का बॉक्स होता है जिसमें इक्विपमेंट्स रहते हैं मेडिकल से रिलेटेड और ये इमीडिएट मेडिकल हेल्प देता है किसी इमरजेंसी में। हमारे पास जो नेक्स्ट टूल है वो है सीजर्स। ये जो सीजर्स रहती हैं इसका इस्तेमाल किया जाता है सर्जन के द्वारा ऑपरेशन में टिश्यूज़ की सरफेस को कट करने के लिए या फिर टिश्यूज़ को कट करने के लिए ह्यूमन बॉडीज़ के अंदर। हमारे पास जो नेक्स्ट टूल है वो है बैंडेजेस। ये जो बैंडेजेस रहती हैं ये क्रिएट करती हैं प्रेशर को किसी लगी हुई चोट पे और रोकती है निकलते हुए ब्लड को। ये जो बैंडेजेस होती हैं इसका इस्तेमाल किया जाता है इंजर्ड पार्ट को सपोर्ट देने के लिए। हमारे पास जो नेक्स्ट टूल है वो है एम्बुलेंस। ये जो एम्बुलेंस होता है ये एक तरह का मेडिकली इक्विप्ड व्हीकल होता है जिसका इस्तेमाल किया जाता है ट्रांसपोर्ट करने के लिए पेशेंट्स को ट्रीटमेंट के लिए ट्रीटमेंट सेंटर्स पे जैसे हॉस्पिटल्स पे।
हमारे पास जो नेक्स्ट टूल है वो है मेडिकल ग्लव्स। ये जो मेडिकल ग्लव है ये बहुत ही अच्छा एग्जांपल है प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट का। और ये ग्लव्स प्रोटेक्ट करते हैं पहनने वाले को बीमारी से, इन्फेक्शन से, या फिर किसी मेडिकल प्रोसीजर के टाइम पर, या फिर किसी मेडिकल एग्जामिनेशन के टाइम पर। हमारे पास जो नेक्स्ट टूल है वो है व्हील चेयर। ये जो व्हील चेयर रहता है ये उन लोगों के लिए रहता है जिनको चलने फिरने में बहुत दिक्कत होती है और ये बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है उन्हीं लोगों के द्वारा और ये उन लोगों को मूवमेंट कराने के लिए बहुत हेल्पफुल रहता है। हमारे पास जो नेक्स्ट टूल है वो है ओटोस्कोप्स। ओटोस्कोप एक तरह का टूल है जिसमें से एक बीम ऑफ लाइट निकलती है जो मदद करती है विजुलाइज करने के लिए और एग्जामिन करने के लिए ईयर की कंडीशन को और ईयर ड्रम की कंडीशन को। हमारे पास जो नेक्स्ट टूल है वो है सिरिंजेस। सिरिंजेस का इस्तेमाल किया जाता है दवाई को शरीर के अंदर घेरने के लिए या फिर किसी फ्लूइड को शरीर से निकालने के लिए। हमारे पास जो नेक्स्ट टूल है वो है स्ट्रेचर्स। हॉस्पिटल के अंदर स्ट्रेचर्स का इस्तेमाल किया जाता है किसी पर्सन को कैरी करने के लिए जो सीधा लेटा रहता है या फिर खुद से नहीं चल पाता है। इसमें दो मजबूत आदमी चाहिए होते हैं पेशेंट को कैरी करने के लिए स्ट्रेचर के साथ। हमारे पास जो नेक्स्ट टूल है वो है फेस मास्क। ये जो मेडिकल मास्क होता है ये डिस्पोजेबल मास्क रहता है और प्रोवाइड करता है प्रोटेक्शन पहनने वाले को किसी ड्रॉपलेट से जो इन्फेक्शियस मटेरियल रहते हैं और एमिट होता है खांसते समय, छींकते समय और बात करते समय। हमारे पास जो नेक्स्ट टूल है वो है ऑइंटमेंट्स। ये एक तरह का सब्सटेंस होता है जो सूद करता है स्किन को और ठीक करने में मदद करता है किसी चोट को, किसी जले हुए को या फिर अदर स्किन प्रॉब्लम्स को। ऑइंटमेंट्स को अनग्यूएंट भी कहा जाता है। Thanks for watching our video.